सद्गुरु, ये सवाल कमांडर अभिलाष टोमी पूछना चाहते हैं।
Oh.
वो भारतीय नौसेना के अफसर हैं। वे पहले भारतीय हैं जिन्होंने बिना रुके, बिना किसी की मदद के अकेले ही समुद्र में पाल की नाव से पृथ्वी का चक्कर लगाया। वे ईशा के साधक भी हैं जिन्होंने अपने सफ़र के दौरान नाव पर हर दिन शांभवी का अभ्यास किया।
अरे आप सबको इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए।
तो दो सवाल हैं। पहला है, सद्गुरु, मैंने आपका एक प्रवचन सुना था जिसमें आपने कहा था कि पूरे दिन ज़्यादा पानी पीते रहना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, पर अगर आप पानी ना पिएं और कई दिनों तक आपको प्यास भी ना लगे तो क्या ये सामान्य है? और दूसरा सवाल है, जिस तरह से सूरज और चाँद समुद्र के पानी पर असर डालते हैं और ज्वार भाटा बनाते हैं, उसी तरह क्या वो इंसान और जानवरों के शरीर पर भी असर डालते हैं?
पानी न पीने की बात करें तो ऐसा अभिलाष के साथ हुआ होगा जब वो समुद्र पर थे। मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें, समुद्र में दो या तीन महीने तक अकेले रहना, एक इंसान की नाव हो तो आपको आसपास की चीजों के साथ कई तरीकों से वाकई तालमेल में होना होगा। कुछ तरीके आप तर्क से समझ सकते हैं और कई तरीके जो कोई नहीं समझता, पर वो जानते हैं कि यह ऐसे काम करता है। कोई भी व्यक्ति जो लंबे समय तक समुद्र में रहा है वो ये समझता है। कोई भी व्यक्ति जो काफी समय से हवाई जहाज उड़ा रहा है वो हवा और उसके बहाव की एक निश्चित समझ रखता है। ये सारा ज्ञान वैज्ञानिक नहीं होता और न ही ये बौद्धिक रूप से सही होता है, लेकिन वो बस जानते हैं कि ये ऐसे होता है और वो हमेशा वैसे ही काम करता है। ये ऐसा ही है जैसे पानी के हर जीव को वो चीजें पता होती हैं जो किसी नौसेना के ऑफिसर को पता नहीं होती। एक डॉल्फिन या व्हेल या शार्क समुद्र और पानी और उसके बर्ताव के बारे में जो चीजें जानती हैं वो दुनिया का कोई समुद्र विज्ञानी नहीं जानता, क्योंकि ये समझ बौद्धिक नहीं है, वो खुद उसका हिस्सा है। तो एक तरह से जब कोई बिना किसी इंजन की पाल की नाव में अकेले ही दुनिया का चक्कर लगाना चाहता है तो जाहिर है कि आपको आसपास के पानी के साथ तालमेल में आना होगा, वरना आप यह नहीं कर पाएँगे। पहले तो आप इसे मानसिक तौर पर सहन नहीं कर पाएँगे, शरीर के कर पाने की बात भूल जाइए, मानसिक तौर पर ही आप उसे सहन नहीं कर पाएँगे जब तक कि आपके और पानी के बीच एक खास जुड़ाव न हो। तो जब आप ऐसी स्थिति में होते हैं खासकर जब समुद्र में होते हैं, तब ज़्यादातर धूप में रहते हैं। जब आप वैसे हालात में होते हैं, तब त्वचा की श्वसन प्रक्रिया काफ़ी बढ़ जाती है और आप पानी की सतह पर हैं तो स्वाभाविक रूप से उमस होगी। आपके अंदर पानी जाता रहता है, आपके मुँह से नहीं, लेकिन आप लगातार पानी अंदर लेते हैं। अगर आप इसे जांचना चाहें तो अपना वज़न मापिए। एक बाथटब में आधे घंटे तक बैठ जाइए और फिर अपना वज़न मापिए। आपका वज़न कुछ ग्राम ज़्यादा होगा, क्योंकि शरीर पानी सोख लेगा। तो मुझे एक चुटकुला याद आ गया, मैं उसे छोड़ देता हूँ। तो ये शरीर पानी सोखता है, या तो संपर्क में आने पर या हवा में मौजूद नमी से। तो दो इंसानों में ये क्षमता एक जैसी होना ज़रूरी नहीं है। हो सकता है एक व्यक्ति दूसरे के मुकाबले ये ज़्यादा तेज़ी से कर रहा हो। और आप में से जो लोग सिर से पाँव तक क्रीम लगाए रहते हैं, आपको यह पता होना चाहिए कि कई मायनों में आप अस्तित्व से अपना संपर्क तोड़ रहे हैं। पूरी त्वचा पर चिकनाई लगा देने से वो सांस नहीं ले पाएगी। जब वो सांस नहीं लेती तो उसका संपर्क हवा और पानी और आपके आसपास की दुनिया से आपकी सामान्य संवेदनशीलता कम हो जाएगी। आपका स्नायु तंत्र या आपका नर्वस सिस्टम अपनी संवेदनशीलता खो देगा, क्योंकि सबसे बाहरी संपर्क को काट दिया गया है। अब पूरी दुनिया अपना संपर्क काटने का काम कर रही है।
They'll… Uh, they'll contact the world through the Facebook, of course. <laughs>
मैंने सुना है भालू भी फेसबुक पर जा रहे हैं। तो वो अलग बात है, पर आपकी पानी की ज़रूरत में शायद ज़बरदस्त कमी आई होगी, क्योंकि नमी के हालातों से और उस तत्व के प्रति आपके खुलेपन से ऐसा हुआ होगा। और अगर आपको प्यास न लगे और तब आप पानी न पिएँ तो कुछ नहीं होगा, आप ठीक रहेंगे। सिर्फ़ अमेरिका में पानी पिए बिना आप मर जाएँगे। कहीं और लोग बेवजह पानी नहीं पीते। जब वो प्यासे होते हैं तब पानी पीते हैं, वरना वो रेगिस्तान में भी ठीक रहते हैं। सिर्फ़ अमेरिका में ठंडे मौसम में सभी पानी की बोतल रखते हैं और लगातार थोड़ा थोड़ा पीते रहते हैं, क्योंकि पानी बेचने वालों ने उनको यकीन दिलाया है कि उन्हें बहुत पानी पीना चाहिए। ज़्यादा पानी पीना खासकर अगर थोड़ा थोड़ा पिया जाए तो शरीर उसे सोख लेता है, जिससे सोडियम का स्तर, जो बहुत नाजुक ढंग से संतुलित रहता है, गिर जाता है। बाकी शरीर पर भी असर होता है, पर वो उतना नज़र नहीं आता। लेकिन दिमाग में सोडियम का स्तर गिरने से मस्तिष्क में सूजन आ जाएगी। इसका मतलब ये नहीं कि दिमाग बड़ा हो रहा है। सूजन का मतलब है कि ये एक तरह की बीमारी है, ठीक? दिमाग बड़ा नहीं होता, बल्कि ये सूज जाता है, क्योंकि सोडियम की कमी है। क्योंकि पर्याप्त सोडियम नहीं है, इसलिए संतुलन बनाने के लिए ज़रूरी सोडियम पहुँचाने के लिए दिमाग में ज़्यादा पानी चला जाता है। आपके दिमाग में ज़्यादा पानी का मतलब है कि आप में कीचड़ बन जाएगी, मानसिक असंतुलन आ जाएँगे। अगर आप पानी को वाकई सोखने दें तो। देखिए, अगर आप एक बार में ही काफ़ी पानी पी लें तो शरीर तय करेगा कि कितना सोखना है, कितना फेंकना है। लेकिन अगर आप दिन भर थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहते हैं तो शरीर थोड़ा धोखा खा जाता है और जितना इसे चाहिए उससे ज़्यादा पानी सोख लेता है। लेकिन मान लीजिए कि अभी आप दो लीटर पानी पीते हैं तो यह पूरा का पूरा आपके सिस्टम में नहीं जाएगा। जितना ज़रूरत है उतना वो ले लेगा, बाकी बाहर फेंक देगा। तो समुद्र पर होना और पानी न पीना, इसकी पूरी संभावना है। किसी को सिर्फ़ इसलिए पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि आपको लगता है ऐसा करना अच्छा है। पानी की बोतलें बनाने वाली कंपनियाँ आपको यही बता रही हैं, ठीक है? जब आपको प्यास लगे तब पानी पीना चाहिए, बस ये पक्का करने के लिए कि आप पर्याप्त पानी पी रहे हैं।
Drink ten percent more than what you actually need.
जितनी आपको वाकई ज़रूरत है उससे दस प्रतिशत ज़्यादा पीजिए, दो कप ज़्यादा पी सकते हैं, ये पक्का करने के लिए कि आप कम नहीं पी रहे हैं। अगर आप उस किस्म के नहीं हैं जो दिन के हर मिनट अपने साथ बोतल रखते हैं, तब थोड़ा ज़्यादा पानी पीना अच्छा होता है, ताकि जब ज़रूरत हो तब पानी मिलने से पहले आपके पास थोड़ा समय हो, ताकि ये आपात स्थिति न बन जाए। जब आपको पानी की ज़रूरत हो, आप प्यासे हों पर पानी न पिएँ, तो सिस्टम को नुकसान पहुंचेगा। मैं तो कहूँगा ये बहस का बड़ा मुद्दा हो सकता है। मेडिकल क्षेत्र के लोग इसका ज़रूर विरोध करेंगे, लेकिन शायद 20 या 30 साल में वो इसी नतीजे पर आ जाएँगे। मेरे मुताबिक अगर हर कोई पर्याप्त मात्रा में अच्छा पानी पीता है तो दुनिया में दिल के दौरे 50 प्रतिशत कम हो जाएँगे। जब पानी की ज़रूरी मात्रा सिस्टम में न हो तो दिल को बहुत नुकसान पहुँचता है। लेकिन पानी से मेरा मतलब बस पीने वाले पानी से नहीं है। आपको ऐसा भोजन करना चाहिए जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो। अगर आप एक फल खाते हैं तो उसमें लगभग नब्बे फ़ीसदी पानी होता है। सब्जियों और दूसरी चीज़ों में सत्तर फ़ीसदी से ज़्यादा पानी होता है। जो भोजन आप करें उसमें पानी की मात्रा कम से कम सत्तर फ़ीसदी होनी चाहिए। पर दुनिया के इस हिस्से में अब यह बदल रहा है। लोग इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं, वरना दुनिया के इस हिस्से में लोग जो खाते हैं, वो बहुत सूखा खाना होता है। यहाँ पर हर चीज़ आमतौर पर सूखी है, सिर्फ़ अभी। मेरे विचार से 25 साल पहले तक दुनिया के इस हिस्से में लोग मुश्किल से कोई सब्ज़ी खाते थे। शाकाहारी पिटते थे सड़कों पर। हाँ, शाकाहारी होना गुनाह था, क्योंकि वो सोचते थे आप अजीब हैं। तो आप बहुत कम पानी वाला खाना खाते हैं और वो अंदर जाकर कंक्रीट की तरह आपके पेट में जम जाता है। अब आप पानी पीते जाइए पीते जाइए, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको ज़्यादा पानी वाला भोजन खाना चाहिए। आपके खाने में मौजूद पानी का स्तर कम से कम आपके शरीर के पानी के स्तर जितना ज़रूर होना चाहिए। तो आप जो भी भोजन खाएँ, उसमें पानी की मात्रा कम से कम सत्तर फ़ीसदी होनी चाहिए। तो इसीलिए फल और सब्जियों को आपके भोजन का हिस्सा ज़रूर होना चाहिए, ताकि पानी हो। आप ब्रेड खाते हैं। मैं ठीक से नहीं जानता, शायद इसमें 20 या 25 फ़ीसदी या उससे भी कम पानी होगा, जो ब्रेड के प्रकार पर निर्भर करता है। अगर आप मीट खाते हैं तो उसमें पानी की मात्रा बहुत ही कम होती है। पके हुए मीट में पानी की मात्रा बहुत कम होती है। तो ब्रेड और मीट खाने पर आपके साथ गंभीर मुद्दे होंगे, और मैं आपको बता रहा हूँ, डॉक्टरों को लगेगा कि
Uh, think I'm
मुझे यहाँ पानी की ज़रूरत है, लेकिन 20 या 30 साल में या जितने भी समय में वो इसी नतीजे पर आएँगे। मैं बता रहा हूँ कि अगर लोग ज़्यादा पानी वाले भोजन खाने लगें तो दुनिया में दिल की बीमारी से होने वाली मौतें 50 प्रतिशत कम हो जाएँगी। दिल के दौरे से लोग नहीं मरेंगे। दिल के दौरे से लोगों के मरने का एक कारण है बहुत कम पानी की मात्रा वाला भोजन। तो लोग पूछते हैं, दूसरे देशों का क्या, भारत में लोग क्यों मरते हैं? वहाँ भी ऐसा ही हुआ है।
the same has happened.
जो पारंपरिक भोजन होता था और जो वो आज खा रहे हैं, एक ज़बरदस्त बदलाव आया है, क्योंकि वो भी व्यापारिक ताकतों की सुन रहे हैं, जो उन्हें बताती हैं कि क्या खाना चाहिए। वो अपने शरीर की नहीं सुनते, वो विज्ञापनों की सुनते हैं। बड़ी होर्डिंग या टीवी विज्ञापन तय करता है कि खाना क्या है, ना कि आपका शरीर। तो कुछ निश्चित स्थितियों में पानी न पीने से चलेगा, लेकिन अगर आपको प्यास लगे तब पानी पीना चाहिए। यह बहुत ज़रूरी है कि जब आपको प्यास लगे तब आप पानी पिएँ, क्योंकि शरीर का अपना ही तरीका है।
When it indicates you need water, you must give it water.
जब वो प्यास का इशारा देता है तो आपको 20 मिनट में या ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे के भीतर भरपूर पानी पीना चाहिए। अगर आप पर्याप्त पानी पी लेते हैं तो शरीर तय कर लेगा कि कितना लेना है और कितना फेंकना है। दूसरा सवाल क्या था?
सूरज और चाँद किस तरह से अपना असर?
ओह, सूरज और चाँद दोनों के गुरुत्वाकर्षण का और उनके कंपन का भी पानी पर असर पड़ता है। ज़्यादातर लोगों को सिर्फ़ गुरुत्वाकर्षण का असर ही नज़र आता है, क्योंकि वरना अभिलाष जैसे नाविक नाव नहीं चला पाएँगे। वो छोटी नाव कभी भी चल सकती है, पर अगर आपके पास बड़ा जहाज़ है तो आप बिना लहरों के यात्रा नहीं कर सकते। आप बिना लहरों के बंदरगाह से नहीं निकल सकते। पुराने समय से ही नाविक हमेशा लहरों का इंतज़ार करते आए हैं। बिना लहरों के जल यात्रा का कोई सवाल ही नहीं है, बिना लहर की मदद के। तो ये समझना कि कब लहर उठेगी, कब गिरेगी, बहुत महत्वपूर्ण था। आमतौर पर अगर इसे बहुत सरल तरीके से कहें, देखिए, ये वही गुरुत्वाकर्षण है जो पृथ्वी और चाँद को चला रहा है, पर धुरी पर घूमने का अपकेंद्री बल और गुरुत्वाकर्षण बल किसी तरह से इतनी सटीकता से संतुलित है कि वो टिके हुए हैं एक साथ। लेकिन असल में सेंटर ऑफ़ मास एक ही जगह पर होता है, ये दो जगहों पर नहीं होता। तो एक गुरुत्वाकर्षण दो चीज़ों को, दो खगोलीय पिंडों को चला रहा है। आपको पता है, पृथ्वी भी एक खगोलीय पिंड है। ये एक स्वर्गिक लोक है, आप स्वर्ग में हैं, आप असली चीज़ भूल रहे हैं।
<laughs>
अगर आप मंगल ग्रह पर खड़े हों तो पृथ्वी स्वर्ग जैसी नज़र आएगी या नहीं? ये एक स्वर्गिक लोक है और बेशक ये इस सिस्टम में सबसे अच्छा ग्रह है, कम से कम इस सौर मंडल में। निश्चित तौर पर यह इस सौर मंडल का स्वर्ग है, है ना? ठीक है, हम इसे बर्बाद कर रहे हैं, वो अलग बात है, पर यह खुद को ठीक कर सकती है। अगर हम गायब हो जाएँ तो ये खुद को अच्छे से ठीक कर लेगी। अगर 50-60 फ़ीसदी लोग यहाँ से कहीं गायब हो जाएँ, मान लीजिए वो मंगल ग्रह पर चले जाते हैं, तो आप देखेंगे पृथ्वी खुद को पुनर्जीवित कर लेगी और अच्छी तरह से फले फूलेगी, क्योंकि इसके पास अब भी पानी है, पानी कहीं नहीं गया है। आप जानते हैं, आप सब पानी की बोतलें ही हैं, आप उनसे थोड़ी ज़्यादा हैं, लेकिन ये एक जलाशय है, है ना? हम्म, सत्तर फ़ीसदी पानी, बस हिलाकर देखिए। तो 730 करोड़ लोग, मान लीजिए औसतन सबका वज़न 60 किलो है। मैं यहाँ भारी भरकम वजनी लोगों को नहीं गिन रहा हूँ, लेकिन मान लीजिए कि औसतन सबका वज़न 60 किलो है और इस 60 में से कम से कम 40 किलो पानी है। इसका मतलब है कि हर इंसान अपने शरीर में 40 लीटर पानी लिए घूम रहा है। 40 गुना 730 करोड़ कितने लीटर हुआ? यह लगभग खुद एक महासागर हो गया। तो पानी कहाँ गया? ये पूरा यहीं है। ये इस वातावरण को छोड़कर कभी नहीं गया। पानी की जो मात्रा करोड़ों साल पहले यहाँ थी, वो अब भी यहीं है, लेकिन वो बस बेकार बोतलों में भरा हुआ है। तो सूरज और चाँद का असर, गुरुत्व का असर तो नज़र आता है, लेकिन कंपन का असर ज़्यादातर लोगों को महसूस नहीं होता। लेकिन पूर्वी सभ्यताओं ने इसे एक ज़बरदस्त संभावना की तरह देखा
And making use, how to make
और पूर्णिमा और अमावस्या का कैसे इस्तेमाल करना है, ये खुद में एक पूरी प्रक्रिया है। शायद आपको पता हो कि अंग्रेज़ों के भारत आने से पहले पूर्णिमा या पूरे चाँद का मतलब था तीन दिन की छुट्टी, अमावस्या का मतलब था दो दिन की छुट्टी।
तो महीने में कुल पाँच दिन की छुट्टियाँ होती थीं। कोई संडे मंडे और ऐसी चीज़ें नहीं थी, सिर्फ़ चाँद को देखकर, क्योंकि ये कोई गणित की गणना नहीं है, ये जीवन से संबंधित चीज़ है जो हो रही है।
Because
जो भी चाँद के या सूरज के साथ होता है, जो भी पृथ्वी के साथ होता है, वो हमारे साथ भी होता है। और उससे तालमेल बनाने के लिए आपको उन दिनों पर काम नहीं करना चाहिए। उन दिनों का इस्तेमाल आप खुद को स्थिर और संतुलित करने के लिए, खुद को ऊँची संभावनाओं तक उठाने के लिए करते थे और दूसरे दिनों पर काम करते थे।
So, uh,
तो ये दो दिन या इनके बीच भी चाँद की अलग अलग कलाओं में अलग अलग तरह का असर होता है। आमतौर पर पानी में लहरें उठने या ज्वार पर ध्यान दिया जाता है।
suppose yesterday the high tide
मान लीजिए कल ज्वार साढ़े नौ बजे था।
at nine thirty, yesterday
कल वो साढ़े नौ बजे शुरू हुआ था। आज वो दस बजकर बीस मिनट पर शुरू होगा, क्योंकि चाँद और पृथ्वी के काम करने में पचास मिनट का अंतर रहता है।
way of doing things,
ये चौबीस घंटे में करती है और वो चौबीस घंटे और पचास मिनट में करता है। तो ज्वार की लहर आने के समय में एक दिन से अगले दिन के बीच में लगभग 48 से 50 मिनट का फ़र्क होता है। तो जब आप इस पर गौर करते हैं तो हर महीने इस चक्र की गिनती करना बहुत जटिल काम हो जाता है।
to calculate and
हालाँकि आज ये सब सैटेलाइट के ज़रिए डिजिटल तरीके से किया जा रहा है, वरना एक नाविक को अपने दिमाग में बहुत जटिल चीज़ें रखनी पड़ती हैं कि ये सब कैसे होता है, क्योंकि अगर आप ये नहीं जानते तो आप ज़िंदा नहीं रह पाएँगे।
Many,
समुद्र का लगभग हर जीव ये बहुत अच्छे से जानता है।
very well,
दूर उड़कर जाने वाले पक्षियों को भी ये अच्छे से पता होता है। और कुछ अनूठी जानकारियाँ हैं उन पक्षियों के बारे में जो किसी खास मौसम में कहीं जाते और लौट कर आते हैं कि आखिर वो इस पूरी यात्रा प्रक्रिया को कैसे करते हैं।
some incredible water
चाँद के गुरुत्वाकर्षण बल का असर
of the moon,
उड़ने वाली चीज़ों पर भी पड़ता है, खासकर जब आप अपने पंख हिलाकर अपनी ताकत से उड़ रहे हों। गुरुत्वाकर्षण और कंपन में होने वाले जरा से बदलाव भी उनको प्रभावित करते हैं। वो इसे कैसे संभालते हैं, कैसे वो इससे गुजरते हैं, ये बहुत दिलचस्प बात है।
not just birds,
न सिर्फ़ पक्षी बल्कि कीड़े भी, क्योंकि दक्षिण भारत की ड्रैगन फ्लाई हर साल पूर्वी अफ्रीका की यात्रा करती है और लौट आती है।
because dragonflies every year
ये आपको कैसा लगा? सफारी? इतनी सी ड्रैगन फ्लाई
this big,
वो हर साल इतनी दूर पूर्वी अफ्रीका उड़कर जाती है, वहाँ प्रजनन करती है और वहाँ अपनी तादाद तीन से चार गुना बढ़ाकर भारत वापस लौट आती है।
to India.
और उन्हें रास्ता मालूम है, वो कभी रास्ता नहीं भटकती।
All the way
वो हर बार इतनी दूर जाती हैं और लौट आती हैं।
the navigational
लेकिन अब बड़े बड़े जहाजों और एयरप्लेन का आना जाना उनको परेशान कर रहा है।
and
और उनमें से कई अपना रास्ता भटक रही हैं, क्योंकि कंपन बदल गए हैं। एक बड़ा जेट प्लेन गुजरता है और यह उनकी दिशा ज्ञान की क्षमता को पूरी तरह से अस्त व्यस्त और उलझा देता है।
that's happening
मेरे ख्याल से यह हर जीव के साथ हो रहा है, इंसानों के साथ भी, कि हम जो स्वाभाविक रूप से कर पाते थे, वो क्षमता खत्म होती जा रही है, क्योंकि बहुत सारी मशीनें हैं और हमारे आसपास बहुत ज़्यादा कंपन हो रहे हैं तो संवेदनशीलता कम होती चली जाएगी।
the influence on
इंसान के मन और शरीर पर ग्रहों के असर को देखें
maximum impact of these
तो इन खगोलीय पिंडों का सबसे ज़्यादा असर पानी पर और उतना ही असर इंसान पर भी पड़ता है, दूसरे जीवों पर नहीं, क्योंकि हमारी रीढ़ खड़ी हुई है। अगर हम ऐसे होते तो वो हमें उस हद तक प्रभावित नहीं करते, क्योंकि हम ऐसे हैं, हम खड़ी हुई बोतलें हैं, उसकी वजह से खिंचाव ज़्यादा लगता है और पानी का उठना हमको काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है। हम जानते हैं कि ये कुछ लोगों को परेशान करता है, पूर्णिमा को कुछ लोगों को सरदर्द होता है, कुछ लोगों को दिमागी परेशानी होती है और ये सब होता है। चाँद से या चाँद की स्थिति से या चाँद के गुरुत्वीय असर से
does not cause
मानसिक असंतुलन या सिर दर्द या कोई दूसरी समस्या नहीं होती। ये सिर्फ़ बढ़ा देता है। ये उस दिन आपको सिर्फ़ ऊँचा उठाता है, क्योंकि दिमाग पर दबाव ज़्यादा हो जाता है। दिमाग में तरल प्रवाह बढ़ जाता है। अगर आप प्रेममय हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा प्रेममय बन जाएँगे। अगर आप आनंदमय हैं तो आप ज़्यादा आनंदमय बन जाएँगे। अगर आप दुखी हैं तो आप ज़्यादा दुखी हो जाएँगे। अगर आप ध्यान लगाते हैं तो आप ज़्यादा ध्यानमय हो जाएँगे। अगर आप पागल हैं तो आप ज़्यादा पागल हो जाएँगे। चाँद कोई खास गुण लाने की कोशिश नहीं कर रहा, बस पानी ऊपर उठ रहा है, उसकी वजह से आपका अभी जो भी गुण है वो बढ़ जाता है।
just that enhanced.
तो इंसान के शरीर पर चाँद और सूरज की विभिन्न स्थितियों का ज़बरदस्त असर होता है। अगर हम इसके पूरे विस्तार में जाएँ तो यह खुद में एक प्रक्रिया है, जैसा मैंने कहा। आमतौर पर लोग पानी पर पड़ने वाले सिर्फ़ गुरुत्वीय असर को देखते हैं, न कि कंपन के असर को। लेकिन आज ऐसे बहुत से शोध उपलब्ध हैं जो आपको बताते हैं कि अलग अलग तरह के कंपन या अलग अलग किस्म की ध्वनियों के प्रति पानी अलग अलग तरीकों से प्रतिक्रिया देता है। पता नहीं हमारे पास वो वीडियो है या नहीं। है हमारे पास? क्या उसे चला सकते हैं?
तो हम जिस तरह की ध्वनियाँ पैदा करते हैं, उसी के मुताबिक पानी अलग अलग आकार, रूप और पैटर्न ले लेता है, जो विभिन्न ध्वनियों के लिए ज्यामितिक दृष्टि से बिल्कुल सही पैटर्न होता है। और आपको पता है कि शेफील्ड यूनिवर्सिटी ने यह शोध कुछ साल पहले किया था। अब लोगों ने मुझे बताया कि नासा ने कुछ छापा है जो बताता है कि उन्होंने सूर्य की ध्वनि को रिकॉर्ड किया है। क्या आपने इसके बारे में सुना है? हुँ? तो उससे स्पष्ट ओम की ध्वनि आ रही है। तो ये चीजें हमारे लिए नई नहीं हैं। हमने इन चीजों पर गौर किया है क्योंकि इस शरीर की हर कोशिका सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करती है। आप इसे कई नाम दे सकते हैं, लेकिन वास्तव में चाहे आप कोयला जलाएँ या आप डीजल या पेट्रोल जलाएँ या न्यूक्लियर ऊर्जा, आप चाहे जो भी करें, असल में ये सब सौर ऊर्जा ही है जो परिवर्तित होकर विभिन्न तरीकों से जमा हो गई है, है ना? अगर सूरज ना होता तो यकीनन कोई हाइड्रोकार्बन भी नहीं होते, कोई सवाल ही नहीं उठता है। तो हर चीज जो प्रकृति में हो रही है, जीवन के विभिन्न रूप जो भी आकार और रूप ले रहे हैं, वो काफी हद तक इससे संबंधित हैं कि पानी का कंपन कैसा है आपके अंदर भी। आपके भीतर पानी किस तरह से कंपन कर रहा है, आपका रूप उसी किस्म का होता है। आप जो भी शारीरिक रूप और मानसिक रूप लेते हैं वो काफी हद तक इसी पर निर्भर करता है। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया।